महँगाई की आग में तप रही भारतीय जनता को रुपए में गिरावट अब झुलसाने वाली है। अमेरिकी फेड द्वारा ब्याज दरें बढ़ाने के बाद रुपए में लगातार ऐतिहासिक गिरावट देखने को मिली है। जानकारों के अनुसार अमेरिकी डॉलर के मुकाबले रुपए में इक्यासी दशमलव जीरो नौ के रिकॉर्ड स्तर पर नीचे जाने से कच्चे तेल और अन्य जिन्सों का आयात महँगा हो जाएगा, जिससे मुद्रास्फीति और बढ़ जाएगी। ऐसे में यदि आप भी कीमतें घटने की झूठी उम्मीद पाले थे तो अब नींद से जाग जाइए, क्योंकि रिजर्व बैंक ने छह फीसदी महँगाई को तो सहनीय स्तर माना है, लेकिन महँगाई इस सहनीय स्तर को बीते कई महीनों से पार कर रही है। उस पर अमेरिका के केंद्रीय बैंक फेडरल रिजर्व के ब्याज दरों को बार बार बढ़ाए जाने से भारतीय रुपए पर बना दबाव व्यापार घाटा बढ़ाने और विदेशी पूंजी की निकासी की वजह से और बढ़ने की आशंका है। rbi की मौद्रिक नीति समिति इस सप्ताह के अंत में द्विमासिक मौद्रिक नीति की घोषणा करने वाली है। इसमें मुद्रास्फीति के दबाव को कम करने के लिए रेपो दर में जीरो दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत की वृद्धि का फैसला कर सकती है। भारत अपनी पचासी फीसदी तेल जरूरतें और पचास फीसदी गैस जरूरतों को पूरा करने के लिए दरअसल आयात पर निर्भर है। ऐसी स्थिति में रुपए में कमजोरी का असर ईंधन की घरेलू कीमतों पर पड़ सकता है। मिल मालिकों के संगठन solvent extract association of India के निदेशक का कहना है कि इससे आयातित खाद्य तेलों की लागत बढ़ जाएगी और इसका भार आखिर में उपभोक्ताओं पर ही पड़ेगा। अगस्त 2022 में वनस्पति तेल का आयात पिछले वर्ष की समान अवधि की तुलना में इकतालीस दशमलव पाँच पाँच फीसदी बढ़कर एक दशमलव आठ नौ अरब डॉलर रहा है। कच्चे तेल का आयात बढ़ने से अगस्त में भारत का व्यापार घाटा अगस्त में दोगुने से अधिक होकर सत्ताईस दशमलव नौ आठ अरब डॉलर पर पहुँच गया है। इस वर्ष अगस्त में पेट्रोलियम, कच्चे तेल एवं उत्पादों का आयात सालाना आधार पर सतासी दशमलव चवालीस फीसदी बढ़कर सत्रह दशमलव सात अरब डॉलर हो गया है। वहीं इकरा रेटिंग्स की मुख्य अर्थशास्त्रियों का कहना है कि जिन्सों के दामों में कमी का मुद्रास्फीति पर जो अनुकूल असर पड़ना था, वो अब रुपए में गिरावट की वजह से कुछ प्रभावित होगा। वहीं एसबीआई की एक रिपोर्ट के मुताबिक कोई भी केंद्रीय बैंक अपनी मुद्रा के अवमूल्यन को फिलहाल रोक नहीं सकता और rbi भी सीमित अवधि के लिए रुपए में गिरावट होने देगा। इसमें कहा गया है कि ये भी सच है कि जब मुद्रा एक निचले स्तर पर स्थिर हो जाती है तो फिर उसमें नाटकीय ढंग से तेजी आती है और भारत की मजबूत बुनियाद को देखते हुए यह एक संभावना है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि रुपए की कीमतों में यह गिरावट डॉलर की मजबूती की वजह से आई है। Bureau report, market times TV.